आज का ये आईतियासिक और स्वर्निम दीन है कि आज हमारे अधर्निय प्रशान मंतरी नरेंदर मोदी जी को एंडिये संसदिये दल के नेतापत पर राजनाथ सिंग जी ने जो प्रस्ताव रखा है और मैं हमारे बास अब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेना के पार्टी के तरफ से पूरा समर्तन देता हूँ और पिछले दस सालों में हमारे अधर्निय प्रशान मंतरी जी ने इस देश का विकास किया इस देश को आगे बढ़ाया इस देश का नाम पुरी दुनिया में रोशन करने का काम किया देश की अर्त विवस्ता को मजबूत किया और हमारे देश को एक नई पैचान बनाने का जो सपना था वो पूरा करने का काम किया है और इसलिए कितने भी विपक्ष वालों ने जब अभी हमारे नितिश कुमार जी ने कहा कि यहाँ वहाँ जो गए है उनका क्या होने वाला है उन्होंने कहा है और कितना भी जुटे नरेटिव जुटी अफवाय फैला कर देश की जनता को गुम्रा करनी की कोशिश की लेकिन ये जुटे नरेटिव जुटी अफवाय फैलाने वाले को देश की जनता ने नकारा है और आधर्निय प्रदान मंतरी जी को स्विकारा है उसमें डिटेल में मैं नहीं जाओंगा लेकिन यहाँ पर हमारे सभी उपस्तित नेताज कर है नड़ा जी है, राजनात सिंग्जी है, अमिद भाई है हमरे आदरनी अजित दादा जी है वहाँ अभी सभी महानुबव है एक सियम है, वहाँ हमारे चंदरा बाबुजी है, नितिश कुमार जी है और सभी मान्यवर और सभी इस सदन में उपस्तित फिर से सांसद बने है उनका मैं तह दिल से स्वागत करता हूँ और अभिनंदन भी करता हूँ शिवसेना के बारे में इतना है मैं कहूंगा कि एस सियुसेना और भारते जनता पार्टी एक विचारधारा, एक समान विचारधारा वाली पार्टी है बाहसर ठाकरे जी के नेतरूतों में हमारे गड़बंधन हुआ है ये गड़बंधन एक फेवी कोल का जोड़ है, ये बिल्गुल तुटेगा नहीं है हर लोकसभा के चुनाओं में जो हमारे आधर निया प्रधान मंतरी जी ने जो मेहनत की है जो सभाय लिए है, जो उनकी जादू है, वो जादू इस बार फिर लगाता तिसरी बार इस देश ने देखी है और इसलिए उनको मैं तीसरी बार प्रधान मंतरी बनने के लिए शिवसेना पार्टी की ओर से, रिदय से मैं उनका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और शुब कामनाय देता हूँ और सिर्फ इतना ही कहूँगा, उनके लिए, मैं उन्हें चार पंक्तिया पेश करना चाहता हूँ, आपकी इज़ादत से मैं उस माटी का उर्ख्ष नहीं, जिसको नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर मैं, मृत्व से जिवन खीचा है मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं, तुम मुझको कब तक रोकोगे और दस साल जो काम किया है, उसके गवापन सब है और इसलिए लोगों ने विकास को मैत्व दिया है और जो विपक्ष के लोग सिर्फ राजनिती करते थे उनको उनके घर पर बिटा दिया है और फिर एक बार, तीसरी बार मोदी जी हैट्रिक करेंगे मैं उनका अभिनंदन करता हूँ मैं उनको बहुत बहुत शुब कामना देता हूँ धन्यवाद